डेढ़ महीने में हुई परीक्षा, दस दिन में रिजल्ट, बीस दिन लग गए रिजल्ट सुधारने में। जी हाँ दोस्तों, आज का सबसे बड़ा न्यूज़ निकल कर आ रहा है, जो एग्ज़ाम हुआ था सेशन 2019 से 22 वालों का पार्ट वन का, उसमें दिया उस डेढ़ महीने में हुई परीक्षा, दस दिन में रिजल्ट निकला और बीस दिन लग गया दोस्तों सुधारने में। जी हाँ दोस्तों, और इसमें लिए क्या कुछ दिया हुआ है तो चलिए आज के इस वीडियो को हम आप सब दोस्तों को बता देते हैं। तो इसमें और यहाँ पे पार्ट वन परीक्षा लिखा है, इसमें दिया हुआ है साल भर देर से नवंबर 2021 में शुरू हुई थी स्नातक पार्ट वन की परीक्षा। दो में दिया हुआ है ढाई महीने से मानसिक व शारीरिक परेशानी झेल रहे सवा लाख छात्र। जी हाँ दोस्तों, आपको मालूम होगा कि BA PART 1 के एग्जाम में एक लाख तेईस हज़ार बच्चे बैठे थे दोस्तों, ठीक है। चलिए इसमें और भी दिया हुआ है, बिहार विश्वविद्यालय के अंकीभूत संबंध कॉलेजों में वर्ष 2019 में एडमिशन लेने वाले करीब सवा लाख छात्र छात्राओं को मुश्किलें कम होती नहीं दिख रही। करीब साल भर देर से नवंबर 2021 में परीक्षा शुरू हुई तो कुछ उम्मीद जगी। डेढ़ महीने में परीक्षा खत्म हुई और 10 दिन में रिजल्ट आ गया। जी हाँ दोस्तों, लेकिन रिजल्ट में हुई गड़बड़ी को सुधारने में अब तक 20 दिन गुजर गए हैं। विश्वविद्यालय की ओर से कहा जा रहा है कि सुधार की प्रक्रिया चल रही है, जल्द ही सभी छात्र का रिजल्ट वेबसाइट पर दिखने लगेगा। एक और इसमें बात लिखा है दोस्तों, आपको मालूम ही होगा, ओएमआर सीट पर हुई थी परीक्षा। जी हाँ दोस्तों, BA PART 1 का जो सेशन 2019 से 22 वाले हैं उनका ओएमआर सीट पर एग्जाम हुआ था। इसमें लिखा हुआ इन छात्रों का एडमिशन 2019 में हुआ था, 2020 में फर्स्ट ईयर की परीक्षा होनी थी, लेकिन कोरोना के कारण पूरे साल कॉलेज बंद रहे। 2021 के शुरुआत में हालात ठीक हुए तो विश्वविद्यालय ने परीक्षा की तैयारी शुरू की। इस बीच अप्रैल से कोरोना की दूसरी लहर के कारण लॉकडाउन लग गया। जुलाई में जब स्थिति सामान्य हुई तो परीक्षा की तैयारी शुरू हुई। दो सत्र की पेंडिंग स्नातक पट की परीक्षाएं ओएमआर सीट पर कराने का निर्णय लिया गया। जी हाँ दोस्तों, दो पार्ट का। और एक और बात इसमें बता दें कि जो 2020 से 23 वाले उनका भी ओएमआर सीट पर ही एग्जाम होगा। एक और बात इसमें लिखा हुआ है, इस साल पूरा होना था कोर्स। स्नातक 2019 के छात्र अभी पार्ट वन में ही उलझे हैं, जबकि इस साल उनका कोर्स पूरा होना था। अब रिजल्ट सुधरवाने के साथ मार्च से पहले पार्ट टू की परीक्षा भी करानी होगी, तभी साल के अंत तक पार्ट थ्री की परीक्षा हो सकेगी। जी हाँ दोस्तों, इस न्यूज़ से कन्फर्म हो गया कि आपका एग्जाम मार्च में ही होगा। जी हाँ दोस्तों, इसलिए आप अच्छा तरीका से तैयारी कीजिए। तैयारी करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए। जैसे ही हमको टाइम मिलता है तो आपका आर्ट्स विषय का तैयारी कराने के लिए हम रेडी हो जाएंगे दोस्तों, ठीक है। यही कुछ न्यूज़ में दिया था। आप सब दोस्तों को अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिएगा और अपने दोस्तों में इस वीडियो को फैला दीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय।